तो दोस्तों इंडिजीनियसली India के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कई तरीके के फाइटर एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट हो रहा है। चाहे वो मध्यम वज़न के 4.5 जनरेशन के तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट हो या फिफ्थ जनरेशन के AMCA जैसे एयरक्राफ्ट हो। हालाँकि दोस्तों, ये जो एयरक्राफ्ट है, इसके डेवलपमेंट के काम काफ़ी तेज रफ्तार से आगे बढ़ाया जा रहा है और जल्द ही दोनों ही एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइप एक के बाद एक दुनिया के सामने आ सकता है। लेकिन दोस्तों, फिर भी एयरक्राफ्टों को लेकर कुछ सवाल अभी भी कई सारे लोगों के मन में है। खास करके दोस्तों, एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इंजन ही अब एक बड़ा सवाल बना हुआ है क्योंकि भारत के पास खुद के इंडिजीनियस इंजन नहीं है। ऐसे में दोस्तों, इन दोनों एयरक्राफ्टों में किस तरीके का इंजनों का इस्तेमाल होगा, इसका खुलासा डीआरडीओ के चीफ के तरफ़ से किया गया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि India अपने Tejas mark two medium weight fighter और AMCA जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों के इंजनों को लेकर किस तरीके से आगे बढ़ने का प्लान बनाया है और इससे कैसे इन एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट और आसान होगा और भारत को जल्द ही ये एयरक्राफ्ट मिल सकेगा। दोस्तों, डिटेल में AMCA और तेजस एयरक्राफ्टों के मार्क टू वेरिएंटों के इंजनों के बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बन रही है और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, बीते अगर सात से आठ साल के भारत में defence डेवलपमेंट को देखा जाए तो गवर्नमेंट की तरफ़ से defence sector में डेवलपमेंट को अब संपूर्ण रूप से पॉलिटिक्स से अलग करते हुए तेज रफ्तार से भारत के अंदर defence इक्विपमेंटों के मैन्युफैक्चरिंग और डेवलपमेंट के काम को आगे बढ़ाया जा रहा है। दोस्तों, इसका एक श्रेय जहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत और मेक इन India इनिशिएटिव को जाता है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ भारत की उन कंपनियों को भी जाता है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को आगे बढ़ाने के लिए लगातार काम कर रहा है। दोस्तों, इस गवर्नमेंट के द्वारा साल 2020 में DAP 2022 मतलब defence एक्विजिशन प्लान 2022 को अपनाया गया, जिसके अंतर्गत भारत के कंपनियों को और अधिक भरोसे के साथ इंडिजीनियस इक्विपमेंटों को डेवलप करने का मौका फरोख्त किया गया। दोस्तों, इस मौके को देखते हुए जहाँ पे कई सारे प्राइवेट कंपनियों की तरफ़ से भारत में defence इक्विपमेंटों के डेवलपमेंट को तेज किया गया है तो वहीं पे दोस्तों गवर्नमेंट ओन कंपनीज़ की तरफ़ से भी तेज रफ्तार में भारत को आत्मनिर्भर करने में काम किया जा रहा है। और दोस्तों, ऐसे ही प्रोजेक्टों में सबसे महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट है इंडियन एयरफोर्स के लिए बनाए जाने वाले फाइटर एयरक्राफ्ट। आप सबको पता ही होगा कि फ़िलहाल इंडियन एयरफोर्स की आवश्यकताओं को देखते हुए तेजस मार्क वन और मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के बाद Tejas mark two medium weight fighter और AMCA जैसे फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के ऊपर जहाँ पे काम किया जा रहा है तो वहीं पे नेवी के लिए भी twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के ऊपर काम किया जा रहा है। दोस्तों, तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेकर जहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा हाल ही में ही फंड जारी करते हुए एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट का ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है तो वहीं पे बताया जा रहा है कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के जो प्रोटोटाइप है उसका रोल आउट इस साल के अंत तक या अगले साल के शुरुआत में होगा, जबकि एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन साल दो से शुरू करने का इरादा रखा जा रहा है। AMCA एयरक्राफ्टों को लेकर बताया जा रहा है कि अगले साल तक AMCA एयरक्राफ्टों को लेकर भी ऐसे अप्रूवल मिल जाएगा और फंड के बाद एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइप के रोल आउट को भी साल 2024 तक शायद संपूर्ण कर लिया जाए। पर दोस्तों, सवाल अभी भी बना हुआ है कि इन एयरक्राफ्टों में जो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है मतलब जेट इंजन, वो कहाँ से जुगाड़ होगा और एयरक्राफ्टों में किस तरीके से जेट इंजनों को इस्तेमाल किया जाएगा। हालाँकि दोस्तों, जेट इंजनों को लेकर कई तरीके की खबर है और इन खबरों में काफ़ी हद तक इसका एक ब्यौरा मिल चुका है, लेकिन हाल ही में तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोग्राम और AMCA प्रोग्राम में किस तरीके का जेट इंजनों का इस्तेमाल किया जाएगा, इसका एक डिटेल डीआरडीओ के चीफ की तरफ़ से दिया गया है। डीआरडीओ के चीफ के द्वारा दिया गया बयान के मुताबिक तेजस एयरक्राफ्टों के मार्क टू वेरिएंटों में जहाँ पे जनरल इलेक्ट्रिक के टर्बोफैन इंजनों का इस्तेमाल किया जाएगा तो वहीं पे AMCA एयरक्राफ्टों में इंडिजिनियसली डेवलप किया हुआ हाई थ्रस्ट इंजनों का इस्तेमाल होगा। तो दोस्तों इंडिविजुअली अगर इन दोनों एयरक्राफ्टों के बारे में हम थोड़ा सा जानने का कोशिश करेंगे तो यहाँ पे जो तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट है, ये असल में तेजस मार्क वन और मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के सक्सेसफुल डेवलपमेंट के बाद हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ़ से इंडियन एयरफोर्स के लिए निर्माण किए जाने वाले तीसरा नया जनरेशन के एयरक्राफ्ट है। दोस्तों, आप लोगों को यह भी ध्यान रखना चाहिए कि ये जो एयरक्राफ्ट है, ये single engine canard delta wing multi role combat aircraft है, जिसका डिज़ाइन और डेवलपमेंट का काम aeronautical development agency Hindustan aeronautics limited के aircraft research and design centre के साथ मिलकर कर रहा है। एयरक्राफ्टों के पास इंडियन एयरफोर्स के सेफकैट जैगुअर, डैसॉल्ट एविएशन के मिराज और मिग 29 जैसे एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने का ज़िम्मेदारी होगा। हालाँकि दोस्तों, ये जो एयरक्राफ्ट को डिज़ाइन और डेवलप किया जा रहा है, ये काफ़ी हद तक देखने में तेजस मार्क वन और मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के जैसा तो होगा, लेकिन एयरक्राफ्टों में काफ़ी सारे बदलाव किया गया है, जैसे कि एयरक्राफ्ट के संपूर्ण आकार को भी बदला गया है, एयरक्राफ्टों के वज़न को भी बदला गया है, एयरक्राफ्टों की क्षमता को बदलने के साथ साथ एयरक्राफ्टों में कैनर्स विंग को जोड़ा गया है। हालाँकि दोस्तों, ये जो एयरक्राफ्ट है, ये आकार में तेजस मार्क वन या मार्क वन एयरक्राफ्टों के मुकाबले में खाली बड़ा नहीं है, बल्कि ये रफ्तार में, रेंज में और वज़न को कैरी करने के मामले में भी आगे है। और इस सभी चीज़ों का श्रेय जाता है एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले नया इंजनों को लेके। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि फ़िलहाल ये जो सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट है, इसके डिज़ाइन और डेवलपमेंट के फ़ेज़ के साथ साथ इनिशियल बैच में भी General Electric A four one four I N S six after burning turbofan इंजनों का इस्तेमाल किया जाना है। और दोस्तों, ये जो जनरल इलेक्ट्रिक के A four one four I N S six engine है, ये असल में एक ऐसा इंजन है जिसका वेरिएंट का इस्तेमाल अब तक F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों से शुरू करके ग्राइपिन एयरक्राफ्ट इवन साउथ कोरिया के के एफ़ ट्वेंटी वन बॉर्मेर एयरक्राफ्टों में भी किया जा चुका है। पर तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के लिए ए फोर वन फोर इंजनों के जिन वेरिएंटों का इस्तेमाल किया जाएगा, बताया जा रहा है कि इन इंजनों में full automatic digital engine control सिस्टमों का भी इस्तेमाल किया जाएगा। ए फोर वन फोर इंजनों के जो ड्राई थ्रस्ट है मतलब बिना आफ्टर बर्नर के थ्रस्ट प्रोड्यूसिंग कैपेबिलिटी है, वो करीबन 58 किलो न्यूटन है। जबकि इसके मैक्सिमम आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट मतलब आफ्टर बर्नर के सहारे सबसे अधिक थ्रस्ट प्रोड्यूस करने का कैपेबिलिटी करीबन 98 किलो न्यूटन है। दोस्तों, यहीं पे आप लोगों को यह भी ध्यान रखना चाहिए कि जो तेजस मार्क वन एयरक्राफ्ट या फिर कहते हो मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में इंजनों का इस्तेमाल हुआ है, ये असल में जनरल इलेक्ट्रिक का ही इंजन है, लेकिन थोड़ा कम थ्रस्ट प्रोड्यूस कर सकता है और इन इंजनों को A four zero four G E I N twenty engine कहा जाता है, जो मैक्सिमम 85 किलो न्यूटन तक की थ्रस्ट प्रोड्यूस कर सकता है। मतलब दोस्तों, जो मार्क टू एयरक्राफ्टों में इंजनों का इस्तेमाल किया जा रहा है, ये मार्क वन और मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इंजनों के मुकाबले में करीबन तेरह न्यूटन थ्रस्ट अधिक प्रोड्यूस कर सकता है, जिस कारण मार्क टू एयरक्राफ्टों के मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट को भी बढ़ाना संभव हो पाया है और पेलोड क्षमता को भी बढ़ाना संभव हो पाया है। Tejas mark one A aircraft जहाँ पे साढ़े तेरह टन वज़न के मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट वाला एयरक्राफ्ट है उसका पेलोड क्षमता 5300 किलोग्राम है तो वहीं पे दोस्तों तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट साढ़े सत्रह ton maximum take off weight capability वाले एयरक्राफ्ट होगा तो वहीं पे इसके पेलोड क्षमता भी करीबन साढ़े छह टन मतलब छह हजार पांच सौ किलोग्राम होगा। जबकि दोस्तों दूसरा एयरक्राफ्ट मतलब AMCA एयरक्राफ्ट को अगर देखा जाए तो इसका भी डिज़ाइन और डेवलपमेंट का काम defence research and development organisation और एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी की तरफ़ से किया जा रहा है और दोस्तों इसके जो प्रोटोटाइपों के निर्माण का काम है वो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड करेगा। दोस्तों यहाँ पे AMCA एयरक्राफ्ट दो इंजन वाले फिफ्थ जनरेशन के मल्टी रोल एयर सुपीरियरिटी एयरक्राफ्ट है, जो इंडियन एयरफोर्स के अलावा इंडियन नेवी के आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए बनाया जा रहा है और इनमें सिक्स जनरेशन के भी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा, जिस वजह से इन एयरक्राफ्टों को कुछ कुछ जगहों में 5.5 जनरेशन के एयरक्राफ्ट भी कहा जाता है। दोस्तों AMCA एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट प्रोग्राम में भी मॉडिफाइड GE F four one four इंजनों का इस्तेमाल किया जाना है। हालाँकि दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के बाद शायद संपूर्ण रूप से इसमें इंडिजीनियस इंजनों का इस्तेमाल किया जाए। पर वहीं पे दोस्तों, कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जाता है कि खाली प्रोटोटाइप नहीं, बल्कि एयरक्राफ्टों के कुछ इनिशियल बैच मतलब मार्क वन वेरिएंटों के दो स्क्वाड्रन एयरक्राफ्टों में GE F four one four इंजनों का इस्तेमाल किया जाएगा। और बाद में इनमें स्वदेशी इंजन मतलब भारत जो 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों के डेवलपमेंट का इरादा जता रहा है, उस इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा। दोस्तों एटलीस्ट ये तो कंफर्म है कि भारत जो 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजन का डेवलपमेंट करना चाहता है, ये असल में AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों के लिए ही है और AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों में संपूर्ण रूप से इन्हीं इंजनों के इस्तेमाल किया जाएगा। पर मार्क वन एयरक्राफ्टों को लेकर फ़िलहाल थोड़ा डाउट है कि इन एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के बाद प्रोडक्शन वेरिएंटों में यह नया इंजन इस्तेमाल हो सकेगा कि नहीं। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान लेना चाहिए कि 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट के इंजनों के डेवलपमेंट के लिए भारत फ़िलहाल फ्रांस के कंपनी सैफरन और ब्रिटेन के कंपनी रोल्स रॉयस के साथ बातचीत कर रहा है और दोनों कंपनी ही भारत के साथ इंजनों को डेवलप करने को लेकर तैयार है और भारत फ़िलहाल टर्म्स एंड कंडीशन को देखते हुए जो सुटेबल लगेगा उसके साथ ही इंजनों के डेवलपमेंट के काम को आगे बढ़ाएगा। दोस्तों, ये जो 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों का डेवलपमेंट किया जाना है, इसे लेकर कुछ दिन पहले ये भी खबर आया था कि शायद ये 125 किलोन्यूटन थ्रस्ट के इंजन हो, ताकि India के कंडीशन में आने के बाद ये कम से कम 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट को जनरेट कर सके। क्योंकि India के एनवायरमेंटल कंडीशन और India के यहाँ के जो टेरेन है, वहाँ पे इंजनों के जो मैक्सिमम आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट या फिर कहते हो मैक्सिमम थ्रस्ट प्रोड्यूसिंग कैपेबिलिटी है, वो थोड़ा घट जाता है। इवन दोस्तों, आप लोगों को यह भी ध्यान रखना चाहिए कि ये जो 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट के इंजन को भारत ज्वाइंट वेंचर में या विदेशी कंपनियों के साथ मिलकर बनाना चाहता है, यहाँ पे भारत को technology transfer, make in India और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को भी हासिल करना है, ताकि आने वाले समय में भारत को इंजनों को लेकर किसी और देश के ऊपर और निर्भर करना ना पड़े। सैफरन और रोल्स रॉयस की तरफ़ से ही भारत को इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर बड़े पेशकश किया गया है। इवन इन दोनों कंपनी ही भारत के टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और मेक इन India जैसे इनिशिएटिव को लेकर एक तरीके से हामी भरा हुआ है, लेकिन अभी भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट जैसे चीज़ों के ऊपर बातचीत करना बाकी है। तो माना जा रहा है कि आने वाले कुछ महीनों के अंदर इसे लेके डीआरडीओ और डीआरडीओ के इंजन डेवलपमेंट शाखा मतलब गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट की तरफ़ से कोई बड़ा जानकारी या फिर कह तो बड़ा खुलासा किया जा सकता है। हालाँकि हाल ही में यह भी खबर आया था कि अमेरिकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ़ से भी भारत को इनडायरेक्टली एक तरीके का ऑफ़र किया गया और ये ऑफ़र भी जेट इंजनों के डेवलपमेंट को लेके है और एक तरीके से भारत के साथ इन ज्वाइंट वेंचर में जनरल इलेक्ट्रिक भी आगे बढ़ना चाहता है। कुछ रिपोर्टों में तो यह भी दावा किया गया है कि जनरल इलेक्ट्रिक अपने खुद के एफ फोर वन फोर वेरियंट के जो हाई थ्रस्ट कैपेबिलिटी के इंजन है उसका भी ऑफ़र भारत को कर सकता है ताकि इनिशियली AMCA को हाई थ्रस्ट इंजन मिल सके। दोस्तों इंडिजीनियस इंजनों के डेवलपमेंट भारत के लिए इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि इस तरीके के इंजनों के डेवलपमेंट के प्रोग्राम को जिस तरीके से भारत आगे बढ़ाना चाहता है, इससे स्केल अप और स्केल डाउन वेरिएंट भी तैयार होगा मतलब इसके हाई थ्रस्ट और लो थ्रस्ट कैपेबिलिटी के इंजन भी तैयार होगा जो आने वाले समय में और भी कई तरीके के एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल हो सकेगा। जबकि दोस्तों तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेकर भी कुछ रिपोर्ट ऐसा भी आया है जहाँ पे दावा किया जा रहा है कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के पहले बैच के ऑर्डर के बाद जब दूसरे बैच का ऑर्डर किया जाएगा तो उसमें शायद एफ फोर का और इस्तेमाल ना किया जाए, बल्कि उसके जगह में इंडिजीनियस इंजनों का इस्तेमाल किया जाए। इवन दोस्तों, ऐसे ही बताया जा रहा है कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के पहले बैच के एयरक्राफ्टों में जो एफ़ फोर वन फोर इंजनों का इस्तेमाल होगा, उसे भी फ़र्स्ट रिफिट के दरमियान इंडिजीनियस इंजनों से बदल दिया जाएगा। जबकि तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों को लेकर भी इसी तरीके का खबर है कि 110 किलोमीटर थ्रस्ट वाले इंजनों के बेस पे जो अन्य स्केल डाउन वेरिएंटों को तैयार किया जाएगा, शायद उसका इस्तेमाल तेजस मार्क वन और मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में पहले इंजन रिप्लेसमेंट के दरमियान किया जाए। सुपर सुखोई प्रोजेक्ट को लेकर भी इसी तरीके का खबर आ रहा है कि उनमें भी शायद 110 किलोमीटर थ्रस्ट के अपस्केल या फिर कहे तो हाई थ्रस्ट वाले इंजनों के इस्तेमाल किया जाए। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।